नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Jai Bharat Jai rail में। आज इस वीडियो में दिल्ली के हजरत निज़ामुद्दीन स्टेशन से KSR Bengaluru junction तक चलने वाली bengaluru rajdhani express के बारे में बताएंगे। 22692 bengaluru rajdhani express देश की राजधानी दिल्ली को कर्नाटक राज्य की राजधानी बेंगलुरु से कनेक्ट करती है। दिल्ली और बेंगलुरु के बीच चलने वाली यह दूसरी सबसे तेज़ ट्रेन है। लगभग 29 साल पहले 1 नवंबर उन्नीस सौ बानवे को bengaluru rajdhani express ने अपनी पहली जर्नी की थी। दिल्ली से बेंगलुरु तक आगरा, भोपाल, नागपुर, सिकंदराबाद से होते हुए राजधानी एक्सप्रेस उत्तर प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश राज्यों से गुजरती हुई कर्नाटक की कैपिटल बेंगलुरु तक पहुंचती है। हजरत निज़ामुद्दीन स्टेशन से KSR Bengaluru city junction तक की दो हज़ार तीन सौ सड़सठ किलोमीटर की distance 22692 Rajdhani express 33 घंटे 30 मिनट में पूरी करती है, जिसमें ट्रेन के 16 हॉल्ट्स हैं। प्रतिदिन चलने वाली bengaluru rajdhani express में एसी फर्स्ट क्लास का एक कोच, सेकंड एसी के छः कोचेज़, थर्ड एसी के 11 coaches, pantry car, EOG, HCP समेत कुल 22 कोचेज़ हैं। एलजीडी का वेब सेवन लोको ट्रेन को ले जाता है। राजधानी एक्सप्रेस में लार्ज विंडो वाले एलएचबी कोचेज़ हैं। ट्रेन की मैक्सिमम परमिसिबल स्पीड 130 किलोमीटर पर आवर और एवरेज स्पीड लगभग 70 किलोमीटर पर आवर रहती है। निज़ामुद्दीन से बेंगलुरु तक थर्ड एसी का रेगुलर फेयर कैटरिंग चार्जेस सहित लगभग चार हज़ार दो सौ रुपये, सेकंड एसी का रेगुलर फेयर लगभग पाँच हज़ार नौ सौ रुपये, फर्स्ट एसी का फेयर लगभग सात हज़ार तीन सौ रुपये लगता है। यह फेयर वेरी करता रहता है। टिकट बुक करते टाइम आप वेज और नॉन वेज कैटरिंग का ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। राजधानी ट्रेन की कैटरिंग सुविधा बहुत बढ़िया है। 22692 KSR Bengaluru Rajdhani express Delhi के हजरत निज़ामुद्दीन स्टेशन से प्रतिदिन शाम सात बज के पचास मिनट पर प्लेटफॉर्म नंबर पाँच से रवाना होती है। नौ तैंतालीस पर आगरा कैंट पहुंचती है, नौ पैंतालीस पर वहां से रवाना होती है। ग्यारह बज के आठ मिनट पर ग्वालियर जंक्शन पहुंचती है, ग्यारह दस पर वहां से रवाना होती है। बारह पच्चीस पर वीरांगना लक्ष्मीबाई जंक्शन पहुंचती है, यहाँ से बारह तीस पर रवाना होती है। भोपाल जंक्शन तीन पैंतालीस पर पहुंचती है, तीन पचपन पर रवाना होती है। फिर इटारसी जंक्शन पाँच तेईस पर पहुंचती है और पाँच पच्चीस पर रवाना होती है। फिर नागपुर जंक्शन नौ पच्चीस पर पहुंचती है, नौ तीस पर रवाना होती है। फिर बल्लारशाह जंक्शन दोपहर बारह बज के पंद्रह मिनट पर पहुंचती है, बारह बीस पर रवाना होती है। तीन बज के अठारह मिनट पर काजीपेट जंक्शन पहुंचती है, तीन बीस पर वहां से रवाना होती है। शाम को पाँच बज के दस मिनट पर सिकंदराबाद जंक्शन प्लेटफॉर्म नंबर पाँच पर ट्रेन पहुंचती है, पाँच पच्चीस पर वहां से रवाना होती है। अभी तक ट्रेन 1660 किलोमीटर की जर्नी 21 घंटे 40 मिनट में पूरी कर चुकी है। फिर सेदम जंक्शन सात उनतीस पर पहुंचती है, सात तीस पर यहाँ से रवाना होती है। रायचूर जंक्शन नौ अड़तालीस पर पहुंचती है, नौ पचास पर रवाना होती है। फिर गुंतकल जंक्शन ग्यारह पैंतीस पर पहुंचती है, ग्यारह चालीस पर रवाना होती है। फिर धर्मावरम जंक्शन एक तेईस पर पहुंचती है, एक पच्चीस पर यहाँ से रवाना होती है। फिर श्री सत्य साई प्रशांति निलयम जंक्शन दो बज के तीन मिनट पर पहुंचती है, दो पाँच पर यहाँ से रवाना होती है। फिर KSR Bengaluru city junction platform number नौ पर सुबह पाँच बजकर बीस मिनट पर ट्रेन पहुँचती है।
वापसी में 22691 rajdhani express प्रतिदिन शाम आठ बजे बेंगलुरु सिटी जंक्शन से प्लेटफॉर्म नंबर आठ से रवाना होती है और नेक्स्ट सेकंड डे तैंतीस घंटे तीस मिनट का सफ़र तय करके निजामुद्दीन स्टेशन प्लेटफॉर्म नंबर सात पर सुबह साढ़े पाँच बजे पहुंचती है। उम्मीद है दोस्तों bengaluru rajdhani express की ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। इसी तरीके की और जानकारी के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद। Jay Bharat, Jay Rail.